हरदोई जिले से हुई होलिका दहन की शुरुआत। मंदिर के पुजारी रामविलास तिवारी ने दी जानकारी। उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले से होलिका दहन की शुरुआत हुई थी। पौराणिक कथा के अनुसार कभी हरदोई का राजा हिरण्यकश्यप था। वह राक्षस था, इसलिए वह देवताओं से बैर रखता था और अपने राज्य का नाम भी हरि द्रोही रखा था। हिरण्यकश्यप का वध भगवान विष्णु ने नरसिंह अवतार लेकर किया था। हिरण्यकश्यप का एक पुत्र हुआ करता था जिसका नाम उसने प्रहलाद रखा था। जन्म से ही प्रहलाद भगवान विष्णु के भक्त थे और विष्णु जी की पूजा अर्चना में लगे रहते थे, लेकिन हिरण्यकश्यप को यह अच्छा नहीं लगता था कि राक्षस कुल का उसका बेटा भगवान की पूजा कर रहा है, इसीलिए उसने कई बार अपने बेटे को मारने का प्रयास किया। बताते चलें कि ऐसा माना जाता है कि वह लगातार पूजा अर्चना में लगा रहता था, इसलिए उसने प्रहलाद को मारने के लिए होलिका की गोद में उसे बिठाया। जब समझाने के बाद प्रहलाद ने विष्णु जी की भक्ति नहीं छोड़ी तो हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को तमाम यातनाएं दी, लेकिन प्रहलाद को हर बार भगवान विष्णु ने बचाया। मंदिर के पुजारी रामविलास तिवारी ने बताया कि जब भक्त प्रहलाद को कोई हानि नहीं हुई तो हिरण्यकश्यप ने उसे खत्म करने के लिए आग में भस्म न होने का वरदान प्राप्त करने वाली बहन होलिका की गोद में बैठाकर हवन कुंड पर बैठा दिया, लेकिन भगवान विष्णु की कृपा से होलिका आग में जलकर भस्म हो गई और भक्त प्रहलाद बच गया। हरदोई में आज भी ऐसे अवशेष मौजूद हैं जहां पर हिरण्यकश्यप का राज्य और साथ ही भक्त प्रहलाद का कुंड है। जिस स्थान पर होलिका प्रहलाद को लेकर अग्निकुंड में बैठी थी, उसका सौंदर्यीकरण तत्कालीन जिलाधिकारी पुलकित खरे ने कराया था, लेकिन अब थोड़ी सी स्थिति उसकी खराब है। पुलकित खरे का तबादला होने के बाद प्रहलाद कुंड उपेक्षा का शिकार है। कुंड का पानी सूख चुका है, लाइटें टूट चुकी हैं। मंदिर के पुजारी रामविलास तिवारी ने बताया कि हरदोई में भगवान विष्णु ने दो बार अवतार लिया। पहला अवतार बामन के रूप में और दूसरा अवतार नरसिंह के रूप में लिया। पहले हिरण्यकश्यप भगवान विष्णु का बहुत बड़ा भक्त था, लेकिन जब उसका भाई हिरण्याक्ष भगवान विष्णु के हाथों मारा गया तब वह भगवान विष्णु से बैर मानने लगा, उसके बदला लेने की कोशिश करने लगा। भगवान विष्णु की माया के अनुसार ही हिरण्यकश्यप के घर भक्त प्रहलाद का जन्म हुआ। हिरण्यकश्यप का पुत्र भगवान विष्णु की भक्ति में लीन रहने लगा। यह देखकर हिरण्यकश्यप ने भक्त प्रहलाद को मारने के लिए कई बार प्रयास किया। प्रहलाद को इसी कुंड में फेंका और फिर अपनी बहन होलिका, जिसे वरदान था कि वह आग में नहीं जलेगी, गोद में बैठाया, लेकिन कुंड में आग जब जलने लगी तो उसकी बहन तो मर गई, लेकिन भक्त प्रहलाद बच गए। कई बार भक्त प्रहलाद को उसने मारने की कोशिश की, लेकिन भगवान विष्णु की कृपा से वह लगातार कई बार बचते रहे। तभी से हरदोई से होलिका की शुरुआत हुई है, होली की शुरुआत हुई है। तो पहले अग्निकुंड बनाया जाता है और वहाँ पर होली जलाई जाती है और उसके बाद में फिर दूसरे दिन होली खेली जाती है, क्योंकि उस समय हरदोई का राजा हिरण्यकश्यप जो था उसे विष्णु जी ने नरसिंह का अवतार लेकर मार दिया था और उसके बाद में उसके बेटे को राजगद्दी दी थी। तो इसी खुशी में होली मनाई जाती है। तब से लेकर आज तक हरदोई के लोग होली मनाते हैं और यह होली का त्यौहार पूरे भारतवर्ष से लेकर विश्व में विख्यात हो गया है। बताते चलें कि हरदोई में काफ़ी जोर शोर से होली का त्यौहार मनाया जाता है। मामले पर विस्तृत जानकारी देते हुए हरदोई के इतिहासकार लालता प्रसाद बताते हैं कि हम लगातार काफ़ी समय से इस मामले को वॉच कर रहे हैं, क्योंकि हरदोई में एक टीला भी है जिसे ऊंचा टीला बताया जाता है, जिसे ऊंचा थोक कहा जाता है, वह उसका किला हुआ करता था। मंदिर के पुजारी रामविलास तिवारी ने इस स्थल का जीर्णोद्धार कराने की हरदोई के जिला अधिकारी से मांग भी की है।